तो हेलो फ्रेंड्स, ये रहा हमारे पास Oppo का ब्रांड न्यू लेटेस्ट चमचमाता हुआ Oppo का स्मार्टफोन oppo A17। और गाइज आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं इसी oppo a17 के एक ऐसे कमाल के बेस्ट फीचर के बारे में गाइज, जिसको देखने के बाद आपकी oppo a17 की परफॉर्मेंस जो है वो 100% तो नहीं बोलूँगा, लेकिन 99% जो है वो आपकी फ़ोन की परफॉर्मेंस जो है वो बढ़ जाने वाली है, क्योंकि फीचर ही जो है वो कुछ ऐसा कमाल लाजवाब होने वाला है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा, चैनल पर नया तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को। तो चलिए आज का एक कमाल का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज हमें अपने oppo a17 के उस कमाल लाजवाब फीचर को देखने के लिए आना है सीधे अपने फ़ोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद ऊपर में आपको सिंपली से सर्च वाला ऑप्शन दिखेगा, तो यहाँ पे आपको सर्च करना है रैम। तो आपको सिंपली से यहाँ पे रैम पे क्लिक कर देना है। रैम पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से आ जाना है रैम पे, और रैम पे आने के बाद अबाउट डिवाइस में जैसे ही आओगे यहाँ पे आपकी रैम जो है वो शो होगी फोर जी बी। तो यहाँ पे सिंपली से हमें जो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जैसे ही क्लिक करोगे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ramexpansion का। तो सिंपली से हम लोग को जो है इसको ऑन करना है। ऑन करने के बाद अब जो है one G B, two G B, four G B आपको तीन ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप अपने फ़ोन की रैम को कितना एक्सपेंड करना चाहते हो, एक जी बी बढ़ाना चाहते हो, दो जी बी बढ़ाना चाहते हो या फिर चार जी बी बढ़ाना चाहते हो। तो चलिए मैं यहाँ से जो है वो चार जी बी बढ़ाना चाहता हूँ। तो चार जी बी तो यहाँ से आपने कर दी, लेकिन अभी जो है वो आपकी रैम बढ़ी नहीं है, आपकी जो ओरिजिनल रैम है वो फोर जी बी है। तो अब इसको बढ़ाने के लिए क्या करना है कि ramexpansion को ऑन कर लेना है, चार जी बी पे सिलेक्ट करना है। चार जी बी पे सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन को जो है वो यहाँ से रीस्टार्ट करना है। तो रीस्टार्ट किस तरीके से करना है, आपको यहाँ से जो है वो दोनों बटन जो है, जैसे आपको फ़ोन को जो है वो स्विच ऑफ करते हो तो कुछ उसी तरीके से यहाँ से आपको दोनों बटन को जो है वो एक साथ दबाना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन आ जाएगा रीस्टार्ट का, तो रीस्टार्ट पे यहाँ पे आपको रीस्टार्ट फ़ोन को कर देना है। अब हमारी फ़ोन जैसी ही रीस्टार्ट होके आएगी, आप लोग देख सकोगे कि हमारी oppo A17 जो फ़ोन है उसमें हो चुकी होगी मैजिक, यानी कि हमारी फ़ोन में जो है वो चार जी बी रैम बढ़ चुकी होगी। हमारी oppo a17 की ओरिजिनल जो रैम है वो फोर जी बी है, लेकिन अब हमारी फ़ोन जब रीस्टार्ट होगी टोटल रैम हमारी फ़ोन की हो जाएगी एट जी बी। तो पूरा आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, देखिएगा। और इसका मैं तब तक बेनिफिट बता देता हूँ जब तक हमारी फ़ोन रीस्टार्ट होगी। तो इसका बेनिफिट ये है कि आप लोग अपने फ़ोन की चार जी बी रैम बढ़ाओगे तो आप लोग जानते ही हो कि रैम का यूज़ क्या होता है, आपके फ़ोन को स्मूथनेस चलाना, आपके फ़ोन की परफॉर्मेंस बेटर करना। तो हमारे फ़ोन की अगर आठ जी बी रैम हो जाएगी यानी एट जी बी, तो हमारे फ़ोन की परफॉर्मेंस जो है वो फोर जी बी के दुगना हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है वो आपको रैम को बढ़ाना है, अपने फ़ोन की परफॉर्मेंस को भी जो है साथ में बढ़ाना है। और चार जी बी रैम जो है वो हालांकि अभी के मामले में थोड़ी कम होती है, और इस तरीके से अगर आप लोग चार जी बी बढ़ाओगे तो एट जी बी रैम जो है वो बहुत ही बेहतरीन रैम होती है आपके यूजेज के लिए। हमारी फ़ोन जो है रीस्टार्ट हो चुकी है। अब हम लोग यहाँ पे सिंपली से फ़ोन के जो है वो अनलॉक करते हैं। अगर आपने लॉक वगैरह लगा रखी है तो आपको वहाँ से लॉक डाल देनी है। फिर से आनी है हमें अपने फ़ोन के सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में आने के बाद आ जाना है यहीं पे रैम वाले ऑप्शन पे सर्च करके यहाँ पे आपको जो है वो रैम सर्च करनी है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे जो है वो रैम सर्च कर लेते हैं।
तो रैम सर्च कर लिए, अब आ जाना है फिर से हमें रैम पे, अबाउट डिवाइस जो रैम लिखा हुआ है उस पर। अब हमारी देख सकते हो यहाँ पे आप लोग अच्छी तरीके से देख सकते हो RAM four G B plus four G B, यानी कि अभी जो हमारे फ़ोन की रैम है वो टोटल एट जी बी हो चुकी है। आप लोग बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पे जो है वो देख सकते हो four plus four G B का जो है यहाँ पे आप ग्रीन कलर में जो है वो ऑप्शन दिख गया, यानी कि अब हमारी फ़ोन की रैम जो है वो टोटल आठ जी बी हो चुकी है। तो इस तरीके से कुछ आपको भी अपनी फ़ोन की रैम बढ़ा लेना है। आप लोग चाहोगे तो दो जी बी भी बढ़ा सकते हो, तो दो जी बी के लिए यहाँ पे दो जी बी पे सिलेक्ट करके और फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। अगर आप लोग चाहते हो कि एक जी बी रैम बढ़ाए तो एक जी बी पे सिलेक्ट करके जो है वो यहाँ से फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेना है। या फिर आप चाहते हो कि हमारे फ़ोन की नॉर्मली जो एक G B RAM four G B RAM जो है वो फोर जी बी रहे, तो यहाँ पे ramexpansion को ऑफ करना है, उसके बाद फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ये तब भी वर्क करेगी जो भी आप लोग सिलेक्ट करके और जो है फ़ोन को रीस्टार्ट करोगे, रीस्टार्ट करोगे उसके बाद जो है वो जो भी आप लोग यहाँ पे सिलेक्टेड रखोगे वो हो जाएगी। तो Friends I hope कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगा। आपको ये ramexpansion फीचर कैसा लगा है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आने वाली ऐसी ही इंटरेस्टिंग tips and tricks की नॉलेजेबल वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। लाइक कर दीजिए वीडियो को, सभी दोस्तों के पास शेयर भी जरूर कर ही दीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।